और सबसे पहले रुख करेंगे करनाल का जहांपर सीएम ने ओचक निरिक्षन किया है कंड स्टेडियम का ओचक निरिक्षन करने के लिए पहुँचे थे सीएम मनुहलाल खटर निरिक्षन के लिए बुलिट मोटर साइकल से पहुँचे सीएम खटर स्टेडियम में खिलारिओं से बाचीद की शिकायत मिलने के बाद निरिक्षिन किया है ये CM खटर ने कहा खुला दर्बार लगा कर लोगों की शिकायत का निवारण भी किया इसी दौरान CM खटर ने C.M. Khattar इस दोरान ये कहते हुए नजराए चुकि शिकायते बहुत मिल रही थी और इसी को लेकर उन्होंने ये और चक निरिक्षन किया कमल मिड़ा इसी खबर पर हमाई साथ जुड रही है कमल, C.M. ने और चक निरिक्षन किया है, करनाल पहुँचे थे, करन्ड स्टेडियम का भी और चक निरिक्षन किया क्या कुछ खामिया ज़रान उनको मिली लगता है संपर्क उनसे टूड़ गया, फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे बेरहाल तस्वीरे आपको दिखा रही है बुलिट पर सवार होकर C.M. खटर बेहत अलग अंदास में और चक निरिक्षन करने के लिए पहुँचे थे करनाल यहां पर वो कर्ण स्टेडियम में पहुँचे चुकि शिकायते बहुत मिल रही थी, एसी को लेकर उन्होंने कहा कि वो यहां पर निरिक्षन करने के लिए पहुँचे है कमल मिट डाइक बार फिर से हमार साथ जुड़ गए है करनाल की नहीं अनाजमिन दीव उन्होंने कुला दर्वार भी लगाया था लेकिन उससे पहले आज सुबह तड़के उससे ही मुख्यमंत्री सबसे पहले जो है करनाल के इस स्टेडियम को अंतरा सिस्टर का स्टेडियम बनाया जाएगा तरी साथ करोलर भी लाज़ इसको दाएगी जिसका कारे जो है कुछ देक या दो महीने पहले शृब कर दिया जाएगाए